दोस्तों, अगर मैं आपसे कहूँ कि भारत ने अपनी अग्नि सिक्स मिसाइल का परीक्षण कर लिया है तो आप में से ज्यादातर लोग बोलेंगे कि मैं मजाक कर रहा हूँ। लेकिन हाल ही में ही एक रिपोर्ट ऐसी आई है जिसमें क्लियरली ये चीज मेंशन की गई है कि भारत ने अपनी अग्नि सिक्स मिसाइल का परीक्षण कर लिया है। आप सभी के याद ही होगा, पिछले साल के अंत में Drdo की तरफ से अपनी अग्नि फाइव मिसाइल का परीक्षण किया गया था और उस समय पहली बार ऐसा हुआ था कि अग्नि फाइव मिसाइल की रेंज को 7000 से 8000 किलोमीटर बताया गया था। भारत हमेशा ही अपनी मिसाइलों की रेंज को छुपाता है, ऐसा चाइना और पाकिस्तान जैसे देशों का कहना है। भारत की तरफ से अपनी मिसाइलों की रेंज को इसलिए भी कम बताया जाता है क्योंकि अगर भारत ने अपनी मिसाइलों की रेंज को प्रॉपर्ली बताना शुरू कर दिया तो अमेरिका और यूरोप के देशों में पैनिक मचना शुरू हो जाएगा। आपके याद ही होगा, अब से कुछ ही दिन पहले Drdo के एक साइंटिस्ट प्रदीप कुलकर को अरेस्ट किया गया था। इनके ऊपर यह आरोप है कि इनकी तरफ से भारतीय मिसाइलों की बहुत सी जानकारी पाकिस्तान की जारा दास गुप्ता को ट्रांसफर की गई है और अब जैसे जैसे एटीएस इनसे सवाल कर रही है, ऐसे में अब इनकी तरफ से नए नए खुलासे किए जा रहे हैं और अब तो इनकी व्हाट्सएप चैट को भी पब्लिक करना शुरू कर दिया गया है। प्रदीप कुलकर की तरफ से बताया गया है कि जो हमने 15 दिसंबर 2022 को अग्नि फाइव मिसाइल का परीक्षण किया था, वो एक्चुअल में अग्नि फाइव मिसाइल तो थी ही नहीं, बल्कि ये भारत की अग्नि सिक्स मिसाइल थी। और इस बात का सबूत आप अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। और ऐसा होने के चांसेस भी बहुत ज्यादा हैं क्योंकि 15 दिसंबर 2022 को जिस दौरान रात के समय में Drdo की तरफ से अग्नि फाइव मिसाइल को दागा गया था, उस समय इस मिसाइल का सोनिक बूम इतना ज्यादा तेज था कि काफी दूर तक इस सोनिक बूम की आवाज आई थी और ये बूम नॉर्मल सोनिक बूम से कहीं ज्यादा तेज था। प्रदीप कुलकर की तरफ से ये इंफॉर्मेशन पहले पाकिस्तान को दी गई थी और फिर पाकिस्तान के थ्रू ही ये इंफॉर्मेशन चाइना तक भी पहुंच गई थी। और इसीलिए ही आपने एक चीज नोटिस की होगी, जिस दौरान ये मिसाइल परीक्षण किया गया था उस समय चाइना अपना स्पाई शिप लेकर भारत के समुद्री एरिया में आ गया था। और जो ये बातें प्रदीप कुलकर की तरफ से क्लेम की जा रही हैं, अगर इन बातों में जरा सी भी सच्चाई है तो आप ये मानकर चलिए कि Drdo ने 13,000 किलोमीटर से 14,000 किलोमीटर तक मार करने वाली मिसाइल को बनाकर तैयार कर लिया है, जिसका परीक्षण भी कर लिया गया है। और Drdo की तरफ से इस मिसाइल का ऑफिशियल अनाउंसमेंट इसलिए नहीं किया जा रहा है ताकि अगर Drdo ने इस मिसाइल का अनाउंसमेंट कर दिया तो अमेरिका और यूरोप के देशों में पैनिक मच जाएगा। आपको क्या लगता है कि क्या भारत की तरफ से अग्नि सिक्स मिसाइल का टेस्ट कंडक्ट कर लिया गया है, हाँ या फिर ना?
इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video. Have a good day.